नमस्कार, मैं मीरा जाटो Khabar Lahariya से आइए 27 नवंबर की दिन भर की मुख्य खबरें सुनते हैं। झांसी जिला के गरौठा में किसानों को फसल खरीदने के लिए बुलाकर गायब हुए अधिकारी, इस वजह से किसान परेशान हो रहे हैं। चित्रकूट जिले में एक तरफ जहां सरकारी खाद गोदामों में नहीं है, वहीं खाद को प्राइवेट में बिना रजिस्ट्रेशन वाली दुकानों में खाद की भरमार लगी है। कटनी जिले में विधानसभा निर्वाचन 2018 के तहत अवैध मदिरा धारक परिवहन परिवहन एवं संग्रह विक्रय के विरुद्ध चलाया जा रहा अभियान। पन्ना जिला के बसपा प्रत्याशी अनुपमा चरण के प्रयास प्रचार प्रसार वाहन से दो लोग कुचल गए, जिससे एक बच्चे की मौत हो गई। चुनाव का माहौल हुआ खराब। सड़कों की हालत देख भदोही जिला के लोगों ने कहा, कहाँ है योगी सरकार का गड्ढा मुक्त वादा। मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलने वाली नर्मदा नदी तब से ही चुनावी सुर्खियों में है, जब से मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान नर्मदा सेवा यात्रा लेकर निकले थे। नर्मदा की सफाई, संरक्षण और नदी किनारे पौधारोपण व अवैध रेत खनन पर रोकथाम को लेकर उन्होंने अनगिनत घोषणाएं की, लेकिन जमीनी हकीकत कुछ और और ही नजर आती है। नील अंबानी की कंपनी रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर ने राफेल डील पर एक वीडियो शो के कारण the wire पर छह करोड़ रुपए की मानहानि का मुकदमा दायर किया है। ये मुकदमा गुजरात के अहमदाबाद स्थित सिविल कोर्ट में दायर किया गया है। देश के सभी राष्ट्रीय और राज्य स्तर के राजनीतिक दलों को हर साल इनकम टैक्स रिटर्न करने की आखिरी तारीख से पहले चुनाव आयोग को ऐसे लोगों के नाम और पता की जानकारी देनी होती है जिन्हों जिन्होंने पार्टी को बीस हजार रुपए से ज्यादा का भुगतान या चंदे के रूप में किया है। भारत के मुख्य न्यायाधीश रंजन गोगोई ने कहा है कि संविधान के सुझावों पर ध्यान देना हमारे सर्वश्रेष्ठ हित में है और ऐसा नहीं करने से अराजकता तेजी से बढ़ेगी। मुख्य न्यायाधीश ने संविधान दिवस यानी 26 नवंबर को आयोजित एक कार्यक्रम में कहा कि संविधान हाशिए पर पड़े लोगों के साथ भी बहुमत के विवेक की भी आवाज है और यह निश्चितता तथा संकट के वक्त में सतह मार्गदर्शन की भूमिका निभाता है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसे इंसेफेलाइटिस रोग से होने वाली मौतों को भारी गिरावट का दावा करते हुए इसके आंकड़े पेश किए और कहा कि टीम भावना से काम कर करके किसी भी जानलेवा रोग का उन्मूलन मुमकिन है। ये रही आज दिन भर की मुख्य खबरें। कल की मुख्य खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।